हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों का कल का जो इंग्लिश का एग्ज़ाम बोर्ड बोर्ड एग्ज़ाम हुआ था उसका Solution के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सो क्वेश्चन नंबर वन पर हम आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन पर A one do as directed, जिसमें एनी फोर करना है। सो फर्स्ट वन जो है आपका दिया हुआ है punctuate the following, you have never heard of batch he asked. So इसका फर्स्ट का जो आंसर है इसको पंक्चुएशन करना है। आपका जो फर्स्ट लेटर है यू का कैपिटल लेटर लिख देना है और उसको इन्वर्टेड कॉमा में यहाँ से यहाँ तक लिखना है। उसके बाद कॉमा लिखकर फिर यहाँ एंड फुल स्टॉप, इस तरीके से यू को फर्स्ट लेटर, यू का first letter Y capital, then यहाँ से यहाँ तक आपको इन्वर्टेड ब्रैकेट में आपको लिख देना है, then comma, then he ask. इस तरीके से आपका फर्स्ट क्वेश्चन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है question number two, find out four hidden words having at least four letters from the given words. आपको ये जो वर्ड दिया हुआ है इसमें से आपको फोर हिडन वर्ड्स आपको फाइंड आउट करके बताना है, एनी फोर। सो जैसे यहाँ पे मैंने आपको बताया है lotion, motion, map, aroma, action, claim, ये सारे जो वर्ड्स हैं इस प्रो क्लेमेशन से uh, बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा spot the error and rewrite the correct sentence. All the greater religions teaches. So teachers जो है ये हमारा एरर uh, है। टीचर्स के प्लेस पे आपका सिर्फ टीच आएगा और बाकी सारे सेंटेंस एज इट इज लिखने हैं आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री आप यहाँ पे देख सकते हैं, all the great religions teach us to care for our childrens, full stop last में। इस तरीके से सिर्फ टीच के टीचर्स के प्लेस पे आपको टीच लिख देना है। Now question number four, arrange the following words in alphabetical order. यहाँ पे आपका जो इन्वेंशन, इंडिस्प्यूटेबल, इंटरैक्शन, इंक्विजिटिव, आपका सारा जो फोर लेटर दिया हुआ है, फोर वर्ड्स जो दिया उसका सबका स्टार्टिंग का जो letter I N, I N, I N, I N सब सेम है। तो आपको क्या करना है, थर्ड लेटर जो है V, D, T and Q वो देखना है, फिर उसमें जो फर्स्ट आता है वो आपको लिखना है। तो इंडिस्प्यूटेबल पहले आएगा आपका, इंडिस्प्यूटेबल पहले आएगा, then inquisitive, interaction, then invention. इस तरीके से जो फर्स्ट ऑर्डर वाइज जो आएंगे उसको उस तरीके से अरेंज करके लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव जो है हमारा, complete the word chain of verbs. आपका यहाँ पे कुछ वर्ड दिया हुआ है उसको कंप्लीट करना है चेन के फॉर्म में और वर्ब वाले वर्ड लिखने हैं। जैसे कि कॉल का लास्ट लेटर एल है तो एल से हमने लाफ लिख दिया, फिर लाफ का जो लास्ट लेटर एच है उससे हमने हियर लिख दिया, हियर का जो लास्ट लेटर आर है उससे हमने रन लिख दिया, रन का लास्ट लेटर एन, एन से हमने नेचर लिख दिया। तो इस तरीके से आपको कंप्लीट करना है इस चेन को। नाउ क्वेश्चन नंबर वन का E two do as directed यानी टू करना है आपको इसमें से। सो फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, prepare the word register of four words related to the given word music. So ये जो वर्ड म्यूजिक है इससे आपको फोर वर्ड्स रिलेटेड वर्ड लिखने हैं। सो म्यूजिक से रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स आते हैं, तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है rhythm, lyrics, musicians, songs, tabla, composer, इस तरीके से आप म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट और भी बहुत सारे फ्लूट, वायलिन ये सब आते हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। सो म्यूजिक के अंदर ये सारे डिफरेंट वर्ड्स वगैरह आते हैं। नाउ हम क्वेश्चन नंबर टू पर जाते हैं। Doctor Kalam's own life was nourished by multiple fates. तो ये जो दिया है क्वेश्चन, इसमें लिखा क्या है, begins the sentence with multiple fates. आपको ये जो सेंटेंस है उसको मल्टीपल फेट्स से स्टार्ट करना है, मतलब ये यहाँ पे बाय दिया हुआ है, आपको तुरंत समझ आना है कि ये पैसिव वॉइस में दिया है, तो इसको आपको एक्टिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। तो एक्टिव वॉइस का जो लास्ट में सब्जेक्ट होता है वो आपका पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस का जो लास्ट सब्जेक्ट लास्ट होता है वो सब्जेक्ट होता है। तो सब्जेक्ट एक्टिव वॉइस में आपको सब्जेक्ट पहले देना है, तो मल्टीपल फेट्स पहले लिखना है, देन वर्ब्स नरिश्ड, देन आपका लास्ट में अभी आएगा ऑब्जेक्ट। सो, इस तरीके से आपको लिखना है multiple fates nourished doctor Kalam's own life, और लास्ट में फुल स्टॉप करके लिखना है। मल्टीपल फेट्स से स्टार्ट करना है, देन वर्ब लिखना है, ये सब्जेक्ट हो गया आपका मल्टीपल फेट्स, नरिश्ड आपका वर्ब हो गया, and then this one is object. तो ये आपका एक्टिव वॉइस में लिखना है, इस तरीके से पैसिव वॉइस में आपको गिवन दिया है। Next question number three, rewrite the sentence by using no sooner than. So as soon as के प्लेस पे आपको क्या करना है, नो सुनर लिखना है, एंड कॉमा के प्लेस पे आपको क्या लिखना है, दैन लिखना है। तो इस तरीके से आपको और एक और चीज़ आपको चेंज करना है, जो वेंट लिखा है ये पास्ट टेंस में दिया हुआ है, तो इसको फर्स्ट फॉर्म में अगर आप लिखोगे गो, तो यहाँ पे वी के प्लेस पे आपका डिड आ जाएगा, इस तरीके से। No sooner did we go to a rocky beach than we saw the spread of the majestic ocean. तो नो सुनर के बाद आपको डिड लिखना है, क्योंकि गो जो है आपने यहाँ पे लिखा है, इसलिए गो के प्लेस पे आपका यहाँ पे डिड आ जाएगा, तो यहाँ पे वेंट के प्लेस पे गो आ जाएगा। इस तरीके से आपको लास्ट में फुल स्टॉप करके लिख देना है। ये आपका फर्स्ट पेज कंप्लीट होता है। नाउ हम नेक्स्ट पेज पे हम जाने वाले हैं। नेक्स्ट पेज पे हमारा जो दिया हुआ है do as directed any one करना है आपको इसमें से। So first one, pick out the modal auxiliary and state its function. यहाँ पे जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ड है वो है कुड। जो कुड है वो मॉडल ऑक्सिलरी कौन से टाइप का मॉडल ऑक्सिलरी है, ये पोलाइट रिक्वेस्ट वाला। कुड जो है polite request modal auxiliary auxiliary ये भी आपको बताना है। नाउ अगर हम सेकंड क्वेश्चन पे अगर जाते हैं तो name and identify the subordinate clause. यहाँ पे आपको बताना है, सेंटेंस दिया हुआ है, आपको इसमें से बताना है कौन सा सबऑर्डिनेट क्लॉज है। तो when we were designing the first Macintosh computer it all came back to me. So it all came back to me ये तो आपका हो जाएगा मेन क्लॉज, बट बाकी का ये जो फर्स्ट सेंटेंस है ये आपका हो जाएगा सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो आपको इस तरीके से लिखना है all come back to me main clause. आप मेन क्लॉज नहीं बताएंगे तो भी चलेगा, लेकिन सेकंड वाला जो सेंटेंस है इस तरीके से बता देंगे तो भी अच्छी बात है। When we were designing the first Macintosh computer it subordinate, तो यहाँ से व्हेन से लेके इट तक आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज है, बाकी ये जो लास्ट वाला है ऑल से लेके मी तक ये मेन क्लॉज है। नाउ सेक्शन टू पर हम जाएंगे, टेक्सचुअल Passages, reading skills, vocabulary and grammar जिसमें होगा। तो क्वेश्चन नंबर टू का ए क्या है, read the following passage and do the activities. So ये आपका जो है टेन मार्क्स का रहेगा। A one, complete the given boxes with who said to whom. आपको ये कंप्लीट करना है बॉक्सेस को इस पैराग्राफ और इस पैराग्राफ के जरिए। सो फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ है, you look a bit of wrestler yourself, तो ये किसने किससे कहा, हरी ने अनिल से कहा। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, if you can cook then maybe I can feed you. So ये अनिल ने हरी से कहा। तो ये आंसर जो है आपको इस पैराग्राफ को रीड करने के बाद खुद ही मिल जाएँगे, ये आंसर होना होगा। नाउ ई टू क्वेश्चन जो है आपका थर्ड पेज, पेज नंबर थ्री पे, E two, complete the cluster diagram mentioning the characteristics of the main character of the passages. So यहाँ पे क्वालिटीज दिया हुआ है। अनिल, अनिल का जो एज है वो ट्वेंटी फाइव है, ये आपको पैराग्राफ में से मिल जाएगा, यहाँ पे दिया हुआ है twenty five. Then physical appearance के बारे में टॉल एंड लीन है, so tall and lean, tall के बाद यहाँ पे लीन लिखा हुआ है। देन आपका यहाँ पे क्वालिटीज़ बताना है, kind, easy going and simple. So easy going आपको ऑलरेडी दिया हुआ है, तो नेक्स्ट टू क्या आएगा, काइंड एंड सिंपल, ये भी आपका यहाँ पे ही दिया है, kind and simple. So, uh, easy going आपका दिया हुआ था, नेक्स्ट आपका काइंड एंड सिंपल आपको लिखना था यहाँ पे इस तरीके से। तो इस तरीके से आपका थर्ड पेजेस भी आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट फोर्थ पेज नंबर पे क्या है, A three, choose the correct meaning of the following words from the given option. ये आपका टू मार्क्स का है, आपको, अ, पूछा है। फ्लैटरी का मीनिंग क्या होता है, इनसिंसियर प्रेज, इनसिंसियर प्रेज होगा। सेकंड अपीलिंग का क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा, अपीलिंग का अट्रैक्टिव। नेक्स्ट ए फोर क्या है, do as directed में आपका first one, I took a new name every month. ये आपका क्वेश्चन है जिसमें से अ न्यू नेम को अंडरलाइन किया है और क्या दिया है, frame W H question to get the underline part as an answer. मतलब आपको ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन बनाना है, इस आंसर को क्वेश्चन में कन्वर्ट करना है। तो किस तरीके से करना है, जिसमें से अ न्यू नेम नहीं आना चाहिए, ये आपका आंसर में आ जाएगा, बाकी सबका यूज़ करके क्वेश्चन बनाना है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन बनाना है, what did you take every month, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क इस तरीके से लिख देना है, what did you take every month, ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है आपका यहाँ पे, I was an experience hand, experienced hand, underline the determines from a given sentence. आपको यहाँ पे क्या करना है, अंडरलाइन करना है जो भी आप यहाँ पे, अ, सेंटेंस को रीड करने के बाद जो भी डिटरमाइन करें उसको। सो एन जो है वो आपका अंडरलाइन करना है और वो बताना है कि ये एन आर्टिकल है, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, why do you think Hari Singh give his most appealing smile. So यहाँ पे जो सेकंड, अ, ये ए फाइव का जो टू मार्क्स का है, आपको बताना है अपने ओन वर्ड्स में, Hari Singh give his most appealing smile, थोड़ा सा ओन वर्ड्स में बताना है, प्लस क्वेश्चन में भी दिया हुआ है। हम्म, यहाँ पे हरी सिंह का ये रहा। I give him my most appealing smile, I want to work for you because of, थोड़ा रीज़न आप अपने ओन वर्ड्स में बता देंगे। तो ये रहा आपका इसका आंसर यहाँ पे। देन आपका बी का read the following passage and complete the activities. आपको पैराग्राफ को रीड करना है एंड एक्टिविटी कंप्लीट करनी है। Complete the given sentence by choosing the correct option. ये यहाँ पे फर्स्ट का जो आंसर होगा इंटरनेशनल होगा। The dash and monuments and sites initiated a draft convention to create an international organisation responsible for protecting cultural heritage. तो फर्स्ट का आंसर आएगा इंटरनेशनल काउंसिल। सेकेंड यहाँ पे आपको दिया हुआ है the famous dam situated in Egypt on river Nile is Aswan High Dam. Second का आंसर ये सी वाला आएगा। थर्ड क्या दिया है, the idea of protecting cultural and natural heritage sites around the world began in the early dash century. So इसका आंसर आएगा ट्वेंटीथ। नेक्स्ट दिया है four question, the project cost and estimate U S eighty dollar millions and forty dollar millions of the which came from डैफ dash different countries. So इसका आंसर आएगा फिफ्टी। सो नीचे आपको नेक्स्ट पैराग्राफ दिया हुआ है यहाँ पे पेज नंबर सिक्स पे आप आते हैं, कंटिन्यू आपका वो पैराग्राफ दिया है। बी टू में देख क्या दिया है, complete the following information from the passage. यहाँ पे कुछ भी क्वेश्चन पूछा है वो पैराग्राफ में से आपको फाइंड आउट करके बताना है। सो फर्स्ट क्या पूछा है, टास्क एंड रीजन, दो कॉलम दिया हुआ है जिसमें से first one UNESCO launch an international campaign in 1959। UNESCO ने लॉन्च किया इंटरनेशनल कैंपेन 1959 में, किस लिए, किस रीजन से स्टार्ट किया, यहाँ पे लिखा है आपका आंसर। यहाँ पे to protect, to protect the temples and artefacts UNESCO launch an international campaign in 1959 because of to protect the temples and artefacts. ये आपका यहाँ से यहाँ तक आएगा सिर्फ to protect the temples and artefacts. Next question क्या है, a White House conference in the United States called for a world heritage trust. तो इसका आंसर सेकंड वाला जो आंसर है वो यहाँ पे दिया हुआ है, to protect historic and cultural sites but to also protect the world's significant natural and scenic sites. ये आपका सेकंड का रीजन आ जाएगा। थर्ड क्या है आपको यहाँ पे, pick out and write any four adjective from the passages. आपको पैसेज में से एडजेक्टिव फाइंड आउट करना है, सिग्निफिकेंट लिखा हुआ है ये आप देख सकते हैं। सिग्निफिकेंट, सेकंड क्या है cultural, and third one natural and fourth one is historic. इस तरीके से आपका सिग्निफिकेंट, नेचुरल, हिस्टोरिक ये सारे एडजेक्टिव्स हैं आपको पैसेज में से फाइंड आउट मिल जा मिल जाएंगे। पेज नंबर सेवन पर अब आते हैं हम। B four do as directed. UNESCO and International Council on Monuments initiated a draft convention to create an international organization responsible for protecting cultural heritage. इसमें क्या करना है आपको, not only and but also का यूज़ करना है। तो not only आपको यूनेस्को के पहले not only लिख देना है एंड के प्लेस पे आपको बट ऑल्सो लिख देना है। Not only and but also, not only and के प्लेस पे आपको लिखना है बट ऑल्सो।
Not only UNESCO but also International Council, बाकी के सारे सेम, एंड लास्ट में हेरिटेज के बाद फुल स्टॉप। नेक्स्ट क्वेश्चन 2 दिया है, in 1968 the International Union for Conservation of Nature developed similar goals and presented them at the United Nations Conference on the Human Environment in Stockholm, Sweden in 1972. इसमें क्या करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये जो सेंटेंस दिया हुआ है वो सिंपल है, कंपाउंड है या कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पे आपका एंड आया है, जिसकी वजह से ये सेंटेंस कौन सा होता है, compound sentence. Question number B five पे हम जाते हैं, what measures will you adopt for prevention of any historical sites. यहाँ पे आपको ओन वर्ड्स में लिखना है कि अगर आप हिस्टोरिकल साइट्स को प्रिवेंशन करना कर रहे हो तो आप कौन कौन से, आ, मतलब कि आप अपने साइड से आ, क्या करोगे, आ, अपना इम्पोर्टेंट रोल कौन सा प्ले करोगे हिस्टोरिकल साइट्स को प्रिवेंशन करने के लिए, अपने ओन वर्ड्स में बताना है। टू मार्क्स का है, आपको फोर फाइव लाइन में देना है इसका आंसर। नेक्स्ट सेक्शन थ्री पोइट्री में आपको क्या दिया है, question number three A, read the following extract and do the given activities. आपको फाइव मार्क्स का ये दिया हुआ है, पोइट्री दिया हुआ है, पोएम का पैसेज दिया है, उसमें से आंसर फाइंड आउट करना है, जिसमें से A one state whether the following statements are true और फॉल्स। सो फर्स्ट वन दिया है animals how their show their relations to us, ये आंसर आएगा false. Second, humans have given up many good qualities, answer आएगा इसका true. Animals waits and whine about their condition, इसका आंसर आएगा false. Animal are placid and self contained, इसका आंसर आएगा ट्रू। ये सारे आंसर आपको ट्रू फॉल्स इस यहाँ पे पैराग्राफ्स में दिया हुआ है और इसके पीछे भी दिया हुआ है कंटिन्यू, तो इसमें से आप फाइंड आउट करके इसके आंसर लिख सकते हैं। Now A two, answer the following question with the help of the given extract. यहाँ पे भी आपको आंसर बताना है कि फर्स्ट वन क्या दिया है, what craze do animals ever never display, why. कौन सा एनिमल जो है क्रेज डिस्प्ले नहीं करते हैं एंड क्यों नहीं करते हैं, इसका आंसर आपको इस पैराग्राफ को रीड करके थोड़ा सा अपने ओन वर्ड में बताना है। क्या होगा इसका answer, because they are more satisfied and self contained than humans, क्योंकि वो ज़्यादा सेटिस्फाइड और सेल्फ कंटेंड होते हैं ह्यूमंस के कंपेयर। सो ये आपको थोड़ा सा रीड करके पैराग्राफ को थोड़ा सा ओन में बताना है। नेक्स्ट पूछा है ए थ्री में pick out one example of rhetorical question from the extract. यहाँ पे आपको पिक आउट करना है रिटोरिकल, रिटोरिकल क्वेश्चन, तो यहाँ पे आंसर है इसका did I pass that way huge times ago and negligently drop them. Question number B पे हम आते हैं, read the following poem and write an appreciation of it with the help of the given points in a paragraph format. यहाँ पे आपको पोएम दिया हुआ है पैराग्राफ फॉर्म में, uh, इसमें आगे पेज नंबर नाइन पे पूरा पैराग्राफ दिया हुआ है। नेक्स्ट पेज नंबर टेंथ पे भी आपका यहाँ पे पैराग्राफ दिया हुआ है एंड इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन कुछ पॉइंट्स पूछे हैं। The title and the poet of the poem. यहाँ पे इस पोएम को रीड करने के बाद इसका टाइटल और पोएम का पोइट के नाम बताएँ। तो पोइट के नाम आपका लास्ट पोएम के लास्ट में ही लिखा होता है, निजीम एजिकिल है। एंड टाइटल का नाम मतलब यहाँ पे आ, ये रहा नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन, यही टाइटल है night of the scorpion. And poet का नाम है निजीम एजिकिल। राइम स्कीम्स क्या होना चाहिए इस पोएम का? राइम स्कीम्स अगर आप देखोगे तो फिर यहाँ पे देख सकते हो लास्ट के जो वर्ड्स हैं कहीं पे भी राइम दिखाई नहीं दे रहे हैं लास्ट में। Flash, room, again, flies, times one, atoms, एक भी मतलब आपको यहाँ पे लास्ट के एक भी राइमिंग वर्ड्स नहीं दिखाई देंगे, इसलिए आप इसका क्या लिखोगे, यहाँ पे राइम स्कीम्स नहीं है तो नो, इसका आंसर आप थोड़ा इस तरीके से लिख सकते हो। राइम स्कीम्स जो है a free verse having no fix rhyme schemes, या फिर आप नो फिक्स राइम स्कीम भी लिख सकते हो, या a free verse having no fix rhyme schemes, इस तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पे बोला गया है फिगर ऑफ स्पीच इस पोएम का क्या क्या है, तो इसमें बहुत सारे फिगर ऑफ स्पीच हैं, एलिट्रेशन है, एंटीथेसिस है, hyperbola, inversion, metaphor, repetition, onomatopoeia, ये सारे फिगर ऑफ स्पीच इस पोएम में आए हुए हैं। नेक्स्ट क्या है सेंट्रल आइडिया। आप इस पोएम को पढ़ने के बाद आपका आइडियाज़ वगैरह क्या है अपने ओन में बताना है सेंट्रल आइडिया थीम का। नेक्स्ट पे अगर हम जाएँगे इलेवेंथ पेज नंबर इलेवेंथ पे section fourth non textual passages दिया हुआ है, जिसमें reading skills, vocabulary, grammar and summary दिया हुआ है। Question number four A, read the following passages and complete the activities. So complete the chart on the life stages of fireflies. यहाँ पे फायरफ्लाइज का लाइफ स्टेजेस बताना है, जिसका आंसर है egg, larva, pupa and adult. ये चारों आंसर आपको यहीं पे दिए हुए हैं, egg, larva, pupa and adult. ये चारों स्टेप आपको चारों स्टेजेस लिखने हैं इस तरीके से। नेक्स्ट पेज नंबर हम ट्वेल्व पे आते हैं। फायरफ्लाइज का कंटिन्यूस यही पैराग्राफ यहाँ पे फिनिश होता है। नेक्स्ट ए टू क्या पूछा है, write two reason for the conservation of fire fireflies. तो टू रीजन बता रहे हैं कंजर्वेशन ऑफ फायरफ्लाइज के, तो यहाँ पे ही आंसर इसका दिया हुआ है, फायरफ्लाइज से लेके यहाँ तक ग्लो तक, ये आपको बताना है, टू मार्क्स का दिया हुआ है। नेक्स्ट ए थ्री में क्या है, make antonyms of the following words using prefix. आपको एंटोनिम्स बताना है, इसका अपोजिट बताना है प्रीफिक्स का यूज़ करके। तो यहाँ पे डिफरेंट के आगे मैंने इन लगा दिया तो इन डिफरेंट हो गया, जो कि डिफरेंट का एंटोनिम्स हो जाता है। एक्सपीरियंस का अनएक्सपीरियंस, बैक्टीरियल का नॉन बैक्टीरियल, नेचुरल का अननेचुरल आंसर आएगा। नेक्स्ट पेज नंबर हम थर्टीन पर जाएँगे, do as directed A four का। Too many people, first question दिया है, too many people can disturb adult and larval habitat. इसमें करना क्या है, rewrite using as well as. आपको ये क्वेश्चन को फिर से लिखना है and as well as, as well as का यूज़ करके, तो आपको एंड के प्लेस पे एज वेल एज लिखना है सिर्फ, बाकी सारे as it is. Next question two number, this reactor together to produce photons. आपको क्या करना है यहाँ पे इन्फिनिटी फाइंड आउट करना है क्वेश्चन में, तो ये रहा टू प्रोड्यूस, टू के बाद जो वर्ड लिखा होता है वो ही इन्फिनिटिव होता है, तो टू प्रोड्यूस ये आपका इन्फिनिटिव हो गया। A five Can you think of any other insect that teaches us some values of life, explain with example. आपको जैसे जिस, जैसे कि ये फाइव फ्लाइज का आपको पैराग्राफ दिया हुआ है, इसको अच्छे से रीड करना, फिर उसके बाद इसी तरीके से अदर इंसेक्ट की आपको उनके बारे में बताना है जिनके बारे में जो हमारी वैल्यूज़, लाइफ वैल्यूज़ रखते हैं। टू मार्क्स का है तो आपको फोर फाइव लाइन्स लिखनी है। आप हनी बीज के बारे में बता सकते हो, ग्रास हॉपर के बारे में बता सकते हो। तो बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट हैं जो लाइफ वैल्यूज़ होती हैं जिनकी, उसको आपको फोर फाइव लाइन्स में बताना है। नेक्स्ट बी है summary writing. Read the above passage given in question number 4 and write a summary of its paragraph, suggest a suitable title. आपको ये जो इससे पहले जो पैराग्राफ दिया हुआ था फायरफ्लाइज का, उसको रीड करके आपको उसको शॉर्ट में पैराग्राफ में करके लिखना है, समरी करके लिखना है उसको सुटेबल टाइटल देकर। Next section five writing skills में आपको question number five A letter writing दिया हुआ है। इमेजिन you are मानव या Meera Sharma residing at B twelve Sneh Kutir M G road Nashik four double two double zero three. ये क्या है, सेंडर का एड्रेस है। तो आपको पहले जब लेटर लिखते हैं तो सेंडर पहले अपना एड्रेस लिखते हैं, लेफ्ट साइड में आपको सब लिखना है। उसके बाद यहाँ पे पॉइंट्स दिया हुआ है किस टॉपिक पर लिखना है आपको लेटर, और सेलिब्रेटिंग द गर्ल चाइल्ड इस टॉपिक पर लिखना है। उसके बाद क्या क्या पॉइंट्स आने चाहिए ये भी लिखना है। Yesterday the city celebrating international girl child day, किस टॉपिक पर लिखना है, कैसे क्या लिखना है, थोड़े पॉइंट्स दिया हुआ है, दिया हुआ है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे उसी को आपको फॉर्मल या इनफॉर्मल में लिखना है। आप फॉर्मल में अगर लिख रहे हो तो जैसे कि आप चेयरमैन को लिख रहे हो लेटर, फॉर्मल में लिख रहे हो तो चेयरमैन को लिखना है और उनका एड्रेस वगैरह दिया हुआ है। उसके बाद उनको क्या बताना है, arrange an event to felicitate young girl achievers of the city. City में गर्ल्स लोगों को क्या क्या फैसिलिटी वगैरह क्या क्या अचीव्स होना चाहिए वो चेयरमैन को आपको करके लिखना है। नेक्स्ट अगर आप इनफॉर्मल लेटर में लिख रहे हो तो फिर आप अपने फ्रेंड्स को लिख रहे हो जैसे, तो उसको क्या बताना है गर्ल्स चाइल्ड के बारे में, गर्ल्स चाइल्ड के बारे में, women in our society importance, society में वुमेन्स का क्या क्या इंपॉर्टेंस है उनको अपने फ्रेंड को अपने ओन वर्ड्स में बताना है इनफॉर्मल लेटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स ए में information transfer verbal to non verbal, read the following information, complete the table given below, give a suitable title. यहाँ पे आपको पैराग्राफ दिया हुआ है और उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, फीचर्स पूछा है, क्या क्या फीचर्स आपको दिया हुआ है, habitat, places found in, shell, life span. Turtles and tortoise, इस पैराग्राफ में आपको टर्टल्स एंड टॉर्टोइस के बारे में दिया हुआ है तो उनके हैबिटेट के बारे में बताया हुआ है। आप आंसर, इसका आंसर आएगा वाटर एंड इसका आंसर लैंड आएगा। हैबिटेट जो टर्टल्स का होगा वो वाटर, वाटर एनिमल्स है एंड टॉर्टोइस लैंड एनिमल्स है। Places found in Africa and America में फाउंड, फाउंड होते हैं टर्टल्स एंड टॉर्टोइस जो होते हैं एशिया, अफ्रीका एंड अमेरिका में फाउंड होते हैं। शेल इनका कैसा होता है, लाइटर होता है, बहुत ही हल्का होता है। देन क्या लिखा है यहाँ पे, मूवेबल होता है और स्ट्रीमलाइंड होती है, ये भी आपका आंसर लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइटर, स्ट्रीमलाइन होती है, ठीक है। उसके बाद राउंडर, बम्पियर एंड हैवियर होता है। अगर हम टॉर्टोइज की बात करें तो राउंडर, बम्पियर एंड हैवियर ये इनके शेल हैं। लाइफ स्पैन की बात करें टर्टल्स की तो मिनिमम इनका जो लाइफ स्पैन होता है वो ट्वेंटी टू यहाँ पे लिखा हुआ है, ट्वेंटी टू फोर्टीन ईयर्स होता है और मैक्सिमम जो होता है लाइफ स्पैन वो एटी सिक्स ईयर होता है। टॉर्टोइज की बात करें हम तो eighty two one fifty years इनका मिनिमम लाइफ स्पैन होता है और मैक्सिमम लाइफ स्पैन होता है one eighty eight years. Next page पे अगर हम जाएँगे तो sixteen page number A two non verbal to verbal दिया, transfer the information to paragraph. ये आपका पैराग्राफ में आपको लिखना है, चार्ट दिया हुआ है उसको पैराग्राफ में करके लिखना है, जिसमें से आ, आपको टॉपिक दिया हुआ है, टाइटल दिया हुआ है, problem face by teenagers, teenagers लोगों को, को क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ता है, ये सारे पॉइंट्स जो है ये पॉइंट्स को लेके आपको पैराग्राफ लिखना है। सो ये आपका कितने मार्क्स का है? आ, ये आपका है फाइव मार्क्स का है, तो जिसमें से आपको ये करना है या फिर ये करना है आपको। तो यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है stress and depression, bullying, child abuse, eating disorder, smoking and drinking, body image and self esteem, peer pressure and competition. ये सारे पॉइंट्स आपको दिए हुए हैं, इसको लेकर आपको पैराग्राफ लिखना हुआ है, लिखना है। पेज नंबर सेवनटीन पर आते हैं। बी जो है हमारा क्या दिया हुआ है, B one, prepare a speech to be delivered in your school assembly on the topic. आपको गिविंग is receiving ये टॉपिक दिया हुआ है, इसके इससे रिलेटेड आपको स्पीच तैयार करना है स्कूल असेंबली के लिए। सो पॉइंट्स वगैरह दिया हुआ है यहाँ पे आपको, makes us feel happy, promotes cooperation and social connection, develops feeling of contempt contentment, develops feeling of empathy. ये सारे पॉइंट्स को लेके आपको एक स्पीच तैयार करना है अपने स्कूल असेंबली के लिए। पॉइंट्स आपका टॉपिक दिया हुआ है गिविंग is receiving. या फिर इसके अलावा ये भी फाइव मार्क्स का है और दोनों में से कोई एक लिखना है, बी वन या बी टू। तो बी टू अभी क्या है, write your counter views in a paragraph on the topic shortcuts to success is not a wrong choice. Shortcut success के लिए शॉर्टकट करें तो ये रॉन्ग चॉइस नहीं है। इसके बारे में आपको पैराग्राफ में लिखना है, कुछ पॉइंट्स दिया हुआ है, use the following points, follow the people with wrong principle, quality of work will suffer, result will not last long, limitation to creative thinking. तो ये सारे पॉइंट्स को लेकर आपको एक पैराग्राफ लिखना है, shortcuts to success is not a wrong choice को लेकर। नेक्स्ट लास्ट लास्ट नहीं है, ये 18 पेजेस नंबर है, 19 भी है अभी। तो 18 पेज नंबर पे आपको दिया हुआ है section six creative writing, question number seven A, do any one of the following. आपको कोई एक करना है, एक्सपांड दी थीम, ये expand the following idea into hundred words, ये फाइव मार्क्स का है आपका। इस दोनों में से ए वन या ए टू में से कोई एक करना है आपको। आ, किस के बारे में हंड्रेड वर्ड्स लिखना है, the time to be happy is now. आज के टाइम पे आप जो टाइम चल रहा है वो हैप्पी है, क्यों है, आइडियाज़ वगैरह जो भी है वो आप हंड्रेड वर्ड्स में आपको लिखना है, फाइव मार्क्स का दिया हुआ है। या फिर आपको न्यूज़ रिपोर्ट लिखना है, prepare a news report based on the following. यहाँ पे न्यूज़ रिपोर्ट आप लिख सकते हो किसी टॉपिक पर, जैसे government encourage classroom to go digital, मतलब गवर्नमेंट को आपको इंकरेज करना चाहिए कि हमारा जो क्लासरूम है वो डिजिटल की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन वगैरह बढ़ गया है और न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आ रही है, जिसकी वजह से हमारा क्लासरूम डिजिटल होना चाहिए, ऐसा गवर्नमेंट को आपको इंकरेज करना है। इसके बारे में आपको न्यूज़ रिपोर्ट बनाना है। नेक्स्ट बी जो है developing a story narrating experience, ये भी फाइव मार्क्स का है। सो बी वन या बी टू करना है इसमें दोनों में से। सो बी वन क्या दिया हुआ है, develop a story in about eighty to hundred words with the following beginnings, give सब सुटेबल टाइटल। यहाँ पे टाइटल दिया हुआ है, स्टार्टिंग आपका यहाँ से ही होना चाहिए। Raj has thrilled to get a V I P pass for the concert of his favourite singer, मतलब राज ने जो है अपने फेवरेट सिंगर को बुलाया है और वी आई पी वगैरह को पास वगैरह करके उसके बाद आगे का जो सेंटेंस है आपको खुद अपने ओन वर्ड्स में बताना है, एटी टू हंड्रेड वर्ड्स में। तो स्टार्टिंग आपका यहीं से होना चाहिए, टाइटल दिया हुआ है। नेक्स्ट या फिर आपको ये करना है बी टू में, narrate an experience in about eighty to hundred words with the following ending. आपको यहाँ पे भी uh, सब सुटेबल टाइटल दिया हुआ है, ये लास्ट वाला दिया है, ये आपका मतलब जो एंडिंग होगा वो इससे फिनिश होगा। तो क्या दिया हुआ है, and hence I decided never to leave my home without a mask. At the last मैंने डिसाइड किया कि मैं घर से बाहर निकलने के बाद, मतलब कि घर से बाहर निकलने के पहले मैं मास्क ज़रूर लगाऊंगा। ये लास्ट पॉइंट है, मतलब कि आपने इससे टॉपिक, ये टॉपिक से रिलेटेड आप तो लिख सकते हो, क्योंकि बहुत सारे अभी दो तीन साल में जो हमने दो साल में जो कोरोना से रिलेटेड हमने बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस किए हैं, वो आपको अच्छे से पता होगा क्या क्या प्रॉब्लम फेस किए हैं, तो वो सब आप लिखो। उसके बाद लास्ट में आपका ये एंडिंग होना चाहिए, ये सुटेबल टाइटल आपका एंडिंग होना चाहिए लास्ट में। और ये बी बी वन में जो है आपका ये स्टार्टिंग इससे होना चाहिए, ये टाइटल से, और ये वाला ये टाइटल से आपका एंडिंग होना चाहिए। तो इस तरीके से आपका पूरा जो इंग्लिश का पेपर है वो ख़त्म होता है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया किस तरीके से आपको पेपर लिखना था, क्या क्या उसके आंसर हैं। So thank you for watching my this video. Thank you.